युद्ध के बादल यूक्रेन पर मंड़ाय तो वहीं वहां की जनता सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी हुए लोग कीव में एक जुठवे और अपनी अखंड़ता का संदेश भी दिया युक्रेन सरकार का होसला बढ़ाने के लिए युक्रेन की आम जनता सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी है अपने मुल्क पर बंड़ा रहे खतरे को देखते हुए कीव में हजारों की संख्या में लोग जमा हुए ये लोग बताना चाह रहे हैं की कटिन हालात में वो सरकार के साथ हैं कीव में जमा हुए लोगों के हाथ में जंड़ा था और दिल में एक जुट रहने का जज़बा युक्रेन के आम नागरीकों के लिए ये हालात नए नई हैं क्योंकि हर युक्रेनी जानता है कि युक्रेन के साथ-साथ उनके रिष्टे पिछले आठ साल से खराब है और बात अब जंग पर आ चुकी है यहां आए लोगों ने बताया कि वो लोग इस थिती के लिए बहुत पहले से तयार थे हलाकि ताजा हालात से इस बात की भी आशंका जताई जा रही है कि कहीं युक्रेन में भी अफगानिस्तान जैसे हालात न बन जाए क्योंकि खबर है कि कीउ में बड़ी तादाद में लोग जमा हैं जो जंग शुरू होने से पहले अपना मुल्क छोड़ना चाहते हैं सबसे ज़्यादा घबराट विदेशी नागरिकों में हैं जिनके दूतावास बंद हो चुके हैं और समय रहते उन्हें जरूरी मदद नहीं मिल पा रही है और ये लोग स्थानिये लोगों से मदद मांग रहे हैं